नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल के साथ। मैं हूं virendra singh। जय हिंद, जय Bharat। Happy Independence Day to all dear learners. जो भी मेरे साथ इस यूट्यूब फैमिली का जो हिस्सा बने हुए हैं, सभी लोगों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, आपकी फैमिली भी स्वस्थ और बेहतर होगी। इस स्वतंत्रता दिवस पे जो है एक छोटी सी बात करने के लिए मैं यहाँ पे जुड़ा हुआ हूँ। और ये बात अक्सर कहते हैं कि हम आज़ादी काफ़ी सालों पहले जो है वो अचीव कर चुके हैं 1947 में, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें अभी भी जो है वो उसी तरीके से चल रही हैं। कई सारे लोग कहते हैं कि इंडिया में है क्या, बदला क्या, बहुत कुछ बदल गया भाई। बहुत सारे सोच बदले, बहुत सारे लोग बदले, बहुत सारी संस्कृति भी बदली, बहुत सारी अच्छी भी चीज़ें हुई, बहुत कुछ बुरी भी चीज़ें हुई, लेकिन काफ़ी कुछ बदल गया। कुछ लोग यहाँ से बाहर जाने के बाद या कुछ ऐसे सिचुएशन कहते हैं कि यार ये चीज़ें यहाँ पे नहीं होती, वो चीज़ें यहाँ पे नहीं होती, ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं है, वो बुलेट ट्रेन, वो फलाना ढिंकाना चीज़ें नहीं है। बट येस, बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं तो उसके अलावा भी बहुत कुछ है इंडिया में। जिस तरीके से इंडिया में 29 स्टेट्स के साथ इतने सारे लैंग्वेजेस, न जाने कितने कह सकते हैं कि अलग-अलग कल्चर्स को एक कंबाइंड कंट्री में मेंटेन करके रखा जा रहा है, वो एक कमाल का अपने आप में यूनिकनेस है। और ये आपको बहुत ही रेयर केसेस में देखने को मिलता है कि इतनी डाइवर्सिटी रिच कल्चर एक जगह पे इतने पीसफुली तरीके से रह रही है। ऑल्दो कुछ और भी चीज़ें होती हैं जहाँ पे थोड़े बहुत कभी-कभी ये पीसफुलनेस डिग्रेड होता है, लेकिन अगर हम उनको थोड़ा सा नेग्लेक्ट करके बाकी पॉजिटिव हिस्सों की बात करें तो काफ़ी कुछ बेहतर भी हुआ है। और ऐसे ही आप बेहतर करते रहिए। इस स्वतंत्रता दिवस पे बस मैं यही चाहता हूँ कि एक छोटी सी चीज़ आप और बेहतर कर सकते हैं, वो है अपने सोच को। ऑल्दो ऐसा नहीं कि आपकी सोच बहुत गड़बड़ है, हो सकता है कि मेरी इस बात से कई लोग इत्तेफाक भी रखें, लेकिन अल्टीमेटली ये है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम और बेहतर कर सकते हैं। चीज़ें बेहतर ज़रूर हैं, लेकिन उनको और बेहतर किया जा सकता है। और वो बेहतरीन एक चीज़ है कि हमारी सोच आजकल बहुत ही एक्सट्रीम डायरेक्शन में भाग रही है। मतलब अक्सर हम कुछ जो कह सकते हैं कि असामाजिक तत्वों या असामाजिक जो प्रोपेगेंडा की वजह से हमारी सोच जो है वो एक्सट्रीम इन्वायरमेंट में भाग रही है। मतलब हम हर चीज़ को एक एक्सट्रीम सिचुएशन में देखने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो दूसरा सिरा है उस पोल का हमें दिखाई नहीं दे रहा है। इसीलिए बेसिकली जब हम बात करते हैं तो हमें एक सेंट्रलाइज्ड अप्रोच या एक अनबायस्ड अप्रोच के साथ सोचना बहुत बेहतर है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि सभी को ये करना चाहिए, करें तो बेहतर है, और जो इस बात से एग्री करते हैं आप हमेशा एक अनबायस्ड अप्रोच रखें।
आप जितनी इज्जत गोरे लोगों की करते हैं उतने ही सांवले या डार्क पीपल की भी करिए। कलर के बेसिस पे बायसनेस मत करिए, रिलीजन के बेसिस पे बायसनेस मत करिए, क्योंकि अगर आप बहुत एक्सट्रीम होंगे तो आप समझ लीजिए एक दो पोल की तरह है। अगर आप एकदम इस पोल पे खड़े हैं तो दूसरे पोल पे क्या है वो आप कभी भी फील नहीं कर पाएंगे। और जब आप सेंटर पे रहेंगे तो आप इधर भी देख सकते हैं और इधर भी देख सकते हैं। तो ये सेंट्रलाइज्ड अप्रोच रखिए काम के बेसिस पे, जो अमीर है जो गरीब है फाइनेंशियल स्टेटस के बेसिस पे। बहुत सारे ऐसे कह सकते हैं कि हमारे प्रोफेशंस हैं कि कोई मैनेजर है तो हम उसकी बहुत इज्जत कर रहे हैं, कोई रिक्शा चला रहा है तो इज्जत नहीं कर रहे हैं, कोई बहुत रिच है तो इज्जत कर रहे हैं, कोई बहुत रिच नहीं है तो इज्जत कर रहे हैं। अगर आप रिस्पेक्ट कर रहे हैं तो हर एक कह सकते हैं कि क्राइटेरिया का जो है, हर एक वर्क कल्चर का जो है रिस्पेक्ट करिए, चाहे वो छोटा सा रिक्शा चलाने वाला या ठेले पे गोल गोलगप्पे का ठेला लगाने वाला हो या एक बहुत ही बड़ी कंपनी का मैनेजर ही क्यों ना हो, दोनों को आप समान रिस्पेक्ट देने की कोशिश करिए, क्योंकि दोनों के लिए ही वर्क is worship है, दोनों का अपना काम उनके लिए बेस्ट है, ठीक है। सो ये एक अनबायस्ड थॉट अगर आप लेके आते हैं हर जगह पे, आप रिलीजन, कास्ट या colour, work profession, financial status, उनके जो है किसी भी बॉडी लैंग्वेज, भाषा, इन सब चीज़ों से या उनके पहनावे से कि कोई किस तरीके का पहनावा रख रहा है, कोई किस बैकग्राउंड से आया है, S C, S T, general, इन सब सब चीज़ों से अलग होके अगर एक बायस्ड अप्रोच से हट के अगर एक अनबायस्ड और सेंटर में रह के खुद को सोचेंगे और ये सोचेंगे कि वो भी अपनी जगह पे जैसे हैं वो ठीक है, ये भी अपनी जगह पे जैसे वो ठीक है, तो बेहतर है। कृपया करके इस Independence Day अपने थॉट्स को इस बायस्ड सोच से निकाल के आज़ाद करके एक अनबायस्ड सोच पे आइए। चाहे कुछ भी हो, ये सिरा भी सही हो सकता है और ये भी सही हो सकता है। किसी के लिए सिक्स सही है तो किसी के लिए वही सिक्स नाइन भी है। ये देखने का नजरिया है और आप हर नजरिए का सम्मान करिए, चाहे वो कोई भी कुछ भी बात कर रहा हो। मेरी ये इस बात को कुछ लोग सम्मान कर सकते हैं क्योंकि ये मेरा नजरिया है। हो सकता है इस नजरिए को कोई उस नजरिए से ना देखे जैसा मैं समझाने चाह रहा हूं, तो वो सम्मान ना भी करे। लेकिन अल्टीमेटली मैं ये चाहता रहा हूँ, चा, लेकिन अल्टीमेटली मैं यही चाहता हूँ कि आप एक अच्छे सोच के व्यक्ति बने और आप उसी सोच को समाज में लेके जाएं, ताकि हम एक अनबायस्ड कल्चर, एक अनबायस्ड थॉट्स को डेवलप करें, जिससे हमारे बच्चे या हमारा जो आगे आने वाला जनरेशन है वो एक बेहतरीन सोच के साथ आगे बढ़ सके। और ये क्यों कहना ज़रूरी था? ज़रूरी इसलिए था क्योंकि जनाब अगर यही सोच रखे होते सिर्फ हम अपनी ज़िंदगी जिएं और हमें दूसरों से क्या लेना देना, तो शायद यही सोच स, स, जो हमारे चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, सदगुरु जो है सुखदेव, लाल लाल बहादुर शास्त्री, सुभाष चंद्र बोस और जितने भी जो है राजगुरु थे और बहुत सारे जो भी freedom फाइटर्स थे, अगर वो लोग भी यही सोचते तो शायद हम आज़ाद ना होते और आज हम ये अपनी बात नहीं कह पा रहे होते। तो I just humbly request you once again, be independent with your thoughts, be centralized, be unbiased. That is one motto I want to say that. Hope कि ये बात आपको अच्छी लगी होगी। एक बार फिर से Independence Day की आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then, जय हिंद, जय भारत।